एलो फ्रेंट्स स्वागत है आप सबका मेरी चैनल पर तो आज मैं एक ऐसे प्रोड़क्ट का रिव्यू करने जा रही हूं जिसमें कोई पेराबिन नहीं होता है कोई सेलफेट नहीं होता है और कोई मिनल ऑल नहीं होता है सबसे बड़ी बात यह एनिमल क्रूल्टी फ्री होत अब कुछ भी ले लीचे वह 250 से नीचे आपको मिल जाता है उसमें साथी साथ आपको डिसकॉम में मिल जाता है और यह जो गुट वाइप की प्रोड़क्ट होते हैं यह बेसिकली आपको पॉपल.com में मिल जाते हैं तो मैं काफी टाइम से अपने प्रोड़क्ट अपने फ हमें प्रोड़क्स मगाया है कि दो मैंने पैया का इसकी प्रोड़क्ट मगाया है रोस हिप का मैंने टॉणर मगाया है तो नहीं मगा आपको जिए जो है 60 ग्राम का और इसका प्राइज है 235 का बट मैंने तीन प्रोडिक्ट साथ लिये थे और इसमें मुझे काफी अच्छा डिसकाउंट मिल गया था और आपको इसके सारे प्रोडिक्ट मतलग गुडवाइब का कोई भी अपना यूस करेंगे तो आपको पता चलेगी चीजी तो आज मैं आपको रोजिप स्किन वाइटिंग फेस मास्का ही आपको भी डेमो भी करके दिखाऊंगी कि और सका जो मैंने ऊडर किया है और कुछ इस तरह के का यह दिखता है कि इस कट को हम क्या बोलreगा फैरेंड फ्रेंग जैसे कि की मती का थोड़ा सा मती ऐगरे जो होते हैं उसकर थोड़ा लाइट को जाएगा और यह मेरा सेट कि भॉक्स मैंने मग आया है अपप इसमें आपको बताया भी गया है कि आपको कैसे यूज़ करना है अपको आपको अपना फेस एंड नेक क्लीन करके अपने आखो को छोड़के आपके पूरे स्किन पे इसको लगाना है और 15 मिंट या सूखने के बाद इसको अच्छे से पानी से धोले उसके बाद अफको आपको अपन करेगा एकने मार्क अगर पिग्मेंटेशन है उनको यह दूर करेगा तो फ्रिंज गुड वाइफ और इसकी जो मैं प्रैटिंज की बात करूं यह भी काफी लग्जूरियस सा है गोल्डन कलर की इसकी कैप है और यह लग रहा है काश का ना मुझे भी लगा था कि ग्लास का है और कहीं मतलब बस मुझे थोड़ा से लगा था यार एक लास का है कभी अचानक गिर गया तूट जाएगा बट नहीं यह प्लास्तिक का है बट बहुत ही लैक बहुत ही में को तो इसके पैकेजिंग भी बहुत पसंद आए प्रोड़क्त तो अच्छे है ही है इसके पैके कर लिया है फेश बॉस से और अब में लगाने जा रही हूं गुट वाइब का जो यह फेश पैक है एक मिट अच्छे से अब इसके लेल लगा ले और इसमें ना जब फ्रेंट आप लगाएंगे तो आपको पिल्कुल जैसे रोस्क होता है ना उसके पैटल्स होते हैं गुल खुश्बू आएगे तो विचिस वेरी नेच्छल की हां अगर हमने इस यह रोस उसका बना है तो आपको पता ही होगा कि रोस के पत्तो में जो खुश्बू आती है ना सेम फ्रेंटन सेम खुश्बू इसमें है तो मैं इसको अच्छे से अपने फेस के चारो पुरे फेस प मैं तो आखों के इंपे भी लगा लेते हूं स्लाइटली सा और यह वापस को लगाएंगे ना तो थंडा सा कूलिंग सा सेंशेशन होगा आपको यह गोना लव इट तो फ्रेंटन मैं अच्छे से अपने फेसपेस को लगा लिया है अब मैं वेट करोंगी इसके सोखनी का और फिर उसके बाद आपसे मलूँगी तो फ्रिंस अच्छे से सुग गया है अब मैं इसको वाश करके आती हूं आपके सामने तो देखिए फ्रिंस मैंने अपना फिश वाश कर दिया है और अब देखिए इंसेंटली लगाते ही एक अलग से हमारी श्याइन हमारी स्किन में आ जाएगी और अब जब भी ना अपने फेस को ड्राइब करें टावल से तो उसको पैड राइब करें उसको ना मतला एसे इसे से रगडा ना वारना ठीक है और हमीशा कोई भी फेस पैक स्क्रबिंग करने के बाद आप टोनर हमीशा लगाएं वैसे फेस पैक लगाने से आपके पूस्ट बन तो हो जाते हैं लेकिन फिल्बे आप टोनर जरू लगाएं और यहां पर मैं गुडवाइब का ही टोनर लगा रही हूं जिसका रिवीव में बहुत जल्दी देखे होंगी तो फ्रिंग्स आपने देखा मैंने आपको डेमो करके दिखाया फ्रेश वास कर लिया बिलिम में गाइज अगर आपको भी पैराबिन सिलिकॉन फ्री और अनिमल कुरूल्टी अगर प्रोडेक्ट चाहिए रीजनेबल प्रोडेक्ट चाहिए जिसमें कोई हामफुल हार्श केमिकल ना हो तो आप गुडवाइब के प्रोडेक्ट अफ्कोस यूज़ कर सकते हैं आम तो लविंग इट मैंने इसका टोनर भी यू कर रही हैं और यह रोज हिप का अब मैं नेक्स आपको जो लेकर आऊंगी वो इसका पपाया का फेश वोस का में रिव्यू लेकर आऊंगी तो फ्रिंस थैंक यू ठेक क्यार अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया और आप पहली बार मेर के चैनल पर आ रहे हैं तो प्लीज लाइक इन सब्सक्राइब मैं चैनल थैंक यू फेरी मच्छ ठेक क्यार